इस्राइल हमास युद्ध अब इस्राइल इरान युद्ध में तबदील होता दिख रहा है दोनों देशों में तिवर जंग छिरने की संभावना जताई जा रही है इरान ने 13 एपरिल की शाम को इस्राइल पर करीट 300 ड्रोन से हमला किया था इसके साथ ही अपनी हाइपरसोनिक मिसाइल भी दागी थी हालगी इरान के हमले में इस्राइल को कोई बड़ा नुकसान तो नहीं हुआ लेकिन इस्राइली प्रधानमंत्री बेंजमिन नेतन्याहू ने कहा था कि समले का जवाब जरूर दिया जाएगा जिसके बाग 19 एपरिल की सुबह ही इस्राइल ने इरान पर जवाबी कारवाई की है इरान के लगभग 9 लोकेशन को टारगेट बनाय गया है इस्राइल ने किस हत्यार से इरान पर किया अटाइक इस्राइल ने सीरिया और इराक में भी इरान समर्थित गुटों के ठिकानों को निशाना बनाया जातर जगों पर इस्राइल ने UAV का इस्तमाल किया है यही नहीं इसराइल ने एरान के इवफ़ान्स शहर में भी हिमला किया है जहां इरान का नुक्लिय प्लांट मौजूद है यह शहर इरान की एक तरह से मिलिटरी कैपिटल है और आई-ार्ट-जी-सी का हेड़कौर्टर भी इसी शहर में है अभी तक इस हमले में किसी बड़ी क इस फोटो की आवाज सुनने के बाद उसने कई ड्रोन मार गिराए हैं बदा दे कि इसराइल ने पहले ही इरान को करारा जवाब देने की बाद कही थी लेकिन इरान के राश्टपती इब्राहिम रैसी ने इसराइल को चेताउनी देते हुए कहा था अगर इसराइल ने इस हमले का जवाब दिया तो हम बिनादेर किये दोगुनी ताकत के साथ इसराइल पर हमला करेंगे ऐसे में इसराइल के इस हमले के बाद दोनों देशों में बड़ी जंग छिरने की संभावना बढ़ गई है इसे देखते हुए इरान ने अपनी सभी यात्री उडाने रद कर दी है